السلام علیکم दोस्तों और आज चाइनीज लेंग्विज कॉर्स कम्प्लीट इन उर्दू के लेक्चर नमबर 14 के साथ हाजिर हूँ तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ये देखे हमारे पास है वर्ड पू पू मतलब नो या नौट यानि अगर आपने किसी चीज को डिनाई करना है नहीं कहना है नोट कहना है तो चाइनीज में इसके लिए हम क्या इस्तमाल करते हैं पू बी को कैसे प्रणौस करते हैं चाइनीज में पी के तोर पर पू मतलब नो नोट या नहीं For example, मैं कहना चाहता हूँ के मेरी तबियद ठीक नहीं है मेरी सहथ ठीक नहीं है तो कैसे कहूँगा वा शन्थी पूहाओ मेरी सहथ ठीक नहीं है My health is not good ठीक है पू कब आएगा इसके अंदर शन्थी के बारी शन्थी के बाद ठीक है तो इसी तरह यह देखे मैं यहाँ पर कह सकता हूँ के वा पू लाए मैं नहीं आउंगा मैं नहीं आ रहा यानि वर्ब से पहले लाए और चू से पहले आप पू को लगाएंगे ठीक है वा पू लाए मैं नहीं आउंगा I will not come Zothian वा पू छू लहोर Yesterday I didn't go to Lahore कल मैं लहोर नहीं गया था ठीक है यह देखें पू वा पू मैं नहीं छू गया था लहोर लहोर ठीक है इसी तरह चिंतियन वा यह पू छू इसलामबाद आज मैं भी इसलामबाद नहीं जा रहा ठीक है जब यह आ गया तो यह के बाद पू आएगा यह मतलब also पू मतलब not यानि पू यह के बाद आएगा चिंतियन वा यह पू छू इसलामबाद आज मैं भी इसलामबाद नहीं जा रहा नेक्स वर्ड है दोस्तों हमारे पास ठीक है यह पहले भी हम दे चुके हैं ट, a, त, त, यानि बिग यह हमने पिछली वीडियोस में भी देखा है त, यानि बिग और यह नेक्स वर्ड है हमारे पास शंगिन शंगिन यानि वोईस, अवास ठीक है शंगिन मीन्स अवास शंगिन meaning voice, अवाज ता meaning big, बड़ा अगर हम इन दोनों को कठा कर दे यानि यह बन जाए ता शंगिन ता शंगिन इसका मतलब होगा speak loud यानि अगर हम किसी को कहना चाहते है कि उंची वाज में बोलो तो हम कैसे कहेंगे उसे चाइनीज में ता शंगिन ठीक है अगर हम किसी से कहना चाहते है नर्मी से बोलो या नीची अवाज में बोलो तो कैसे कहेंगे श्याव शंगिन श्याव शंगिन श्याव श्याव शंगिन ठीक है तो यह देखा दोस्तो छोटा था यह वीडियो थी इसके अंदर हमने कुछ अपनी वकैब को वकैबली जो है वो पड़ी उमीद है आपको समझ आई होगी टेक कियर अलाफिस लाइक करिएगा शेर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को